आज हम मटर से एकदम गोल गोल फुले फुले और क्रिस्पी आप्पे बनाएँगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Tasty Veg Food पर। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मटर का नाश्ता बनाने के लिए हम जार में दो कप मटर लेंगे। अब इसमें एक hari mirch को तोड़कर डालेंगे, साथ ही एक adarak का टुकड़ा डालकर इसे दरदरा सा पीस लेंगे। देखिए, मैंने इसे पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकालेंगे। अब इसमें एक कप sooji डालेंगे। मैंने यहाँ पर मोटी वाली sooji का इस्तेमाल किया है। अब इसमें आधा कप dahi और पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पर मिक्सर के जार में पानी लेकर डाला है। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर आप अपनी ज़रूरत के अनुसार इसमें पानी डाल लीजिए और सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए, हम इस तरह से गाढ़ा सा बैटर बनाकर तैयार करेंगे। अगर ज़रूरत हुई तो इसमें और पानी हम बाद में डालेंगे। अब हम इसे ढककर 10 से 15 मिनट तक रेस्ट करने देंगे। इतनी देर में sooji अच्छे से फूल जाएगी। बैटर को रेस्ट करते हुए अब 15 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें वन टेबलस्पून गरम किया हुआ oil डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गरम oil डालने से नाश्ता ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनेगा। अब इसमें कुछ बारीक कट की हुई सब्जियां डालेंगे। मैं इसमें एक pyaj, एक tomato, आधा shimla mirch और एक मीडियम साइज़ का ग्रेट किया हुआ gajar डाल रही हूँ। आप यहाँ पर अपनी पसंद के अनुसार अलग-अलग सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच garam masala, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चम्मच नमक और काफ़ी सारा हरा धनिया डालकर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर बैटर मुझे थोड़ा थिक लग रहा है, इसलिए मैं इसमें वन टेबलस्पून पानी डाल रही हूँ। अगर आपको ज़रूरत हो तो ही आप यहाँ पर पानी ऐड करें, वरना ना करें। देखिए, बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह से रखेंगे। बैटर को बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे। अब इसमें आधा चम्मच से थोड़ा कम बेकिंग सोडा डालेंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेकिंग सोडा आप तभी डालें जब आप नाश्ता बनाने वाले हों, इसे पहले से डालकर ना रखें। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच राई, एक चम्मच तिल और आधा चम्मच जीरा को मिक्स करके लिया है। अब हम appe पैन लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा oil डालेंगे। अब इसमें मिक्स किया हुआ राई, जीरा और तिल डालेंगे और इसे अच्छे से चटकने देंगे। अब हम एक-एक चम्मच भरकर बैटर लेंगे और इसे पैन में अच्छे से फिल करेंगे। अब पैन को ढककर दो मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। दो मिनट के बाद अब appe अच्छे से फूल चुके हैं। अब इन पर दो-दो बूंद oil डालेंगे और इन्हें पलट देंगे। आप इन्हें किनारों से छुटाते हुए सावधानी से पलट दें।
अब इन्हें बिना ढके दूसरी साइड से भी लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्प होने तक पका लेंगे। देखिए, अब Appe दोनों ही साइड से अच्छे से पक चुके हैं, अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। अब इन्हें निकाल लेंगे। मटर से बने ये Appe ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट होते हैं। अब आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।